मंगलवार को मंत्रो चारन और हवन्यक के साथ दी कर्णाल सहकारी चीनी मिल के 44 वे पिराई सत्र का शुभारंब हुआ विधायक हर्विंदर कल्यान रामकुमार कश्यब धरम पाल गोंदर उपायुक्त एवं मिल चेर्मेन विने परताप सिंग तथा प्रबंदक निदेशक जॉक्टर सुशील कुमार मलिक ने हवन्यक में पून आहुती डाल तथा मिल में गन्ना डाल कर विदिवत रूप से पराई सत्र का शुभारंब किया इस मौके पर तीनों विदायकों की मजूद्य में चीनी मिल के निवनी करन कारिये के लिए कंपनी परतिनीधियों और मिल प्रशासे ने एग्रिमेंट पर हस्ताक्षर किये निवनी करन का यह कारिये 263 करोड रुपे की लागत से पूरा किया जाएगा और इसे 11 महीने की अबदी में पूरा कर लिया जाएगा विदाय करविंदर कल्याद ने उपसित किसानों और करमचारियों को पिराई सतर तथा मिल के नियमनी करन कारे मुकबारत बाद दी इस मील के नम्री करण की घोशनाय तो कई बार की गई लेकिन इस परियोजना को धरातल पर वर्तमान मुख्य मंत्री और भाजपा सरकार ने ही लागू किया है उन्होंने कहा कि यह परियोजना पूरी होने के बाद पुराने शुगर मील को भी कुछ समय के लिए चालू रखा जाएगा और नए मील की पराई शमता मिविस्तार की संभावनाओं का प्रावधान भी किया गया है उन्होंने कहा कि मुख्य मंत्री के प्रियासों से मेरट रोड को फोर लेंड करने की परियोजना पर भी जल्द कारिया आरम होगा इस परियोजना के लिए वन विभा को सो एकर भूमी हस्तांतित करने की प्रक्रिया जारी है और यह पूरे होते ही निर्मान कारे आरम करवा दिया जाएगा करनाल जिले में लगबग 104 करोड रुपे की लागत से आवर्दन नहर की पट्री पर 15 किलोमीटर लंबे बाइपास का निर्मान किया भी जल्द शुरू हो जाएगा नहर का चोड़ा करने के बाद यह बाइपास बनने से यहां यमना नगर से आने वाले वहनों को दिल्ली जाने के लिए शेहर के बार सुविधा जनक मार्ग उपलब्ध हो सकेगा वही घरोंडा शेतर के गन्ना अफपादक किसान भी इस रास्ते से सुविधा पुन तरीके से अपना गन्ना मील तक पहुँचा सके लिए उन्हेंने किसानों को आवान किया कि वे महारास्ट व गुजरात की तर्च पर सहकारी चीनी मीलों में सहकारी व्यवस्ता को प्रभावी तरीके से लागू करने की पहल करे ताकि मील का पूरा प्रबंध किसान अपने स्तर पर कर सके उन्होंने कहा कि सहकारी व्यवस्ता के अध्यन से इच्छुक किसानों को महारास्ट और गुजरात के भ्रहमन की व्यवस्ता भी सरकार द्वारा करवाई जाएगी बड़ी बड़ी सोगात देने का जो काम की है उसमें एक सुक्रमील हुए और ये हमारे दुए जीले के दिए उन्ति का अवसर है मैं माननी मुख्यबंतरी जी का माननी है और माननी है यहां के चेर मैं भी सिसाब का जिस परियास के लिए पैदिन से बनाएगी शुक्रियों के लिए खासतोर पर आज बहुत ही खुशी का दिन है कि आज च्वालिस में पिराई सब्सक्राइब बारम करनाव कोपरेटिव शुगर मिल में हुआ है और मैं समझता हूं कि इसे और बड़ी खुशी जो इलाके को मिली है जो हमारी नई शुगर मिल का जो कारिय जो प्रार का महीने में नई शुगर मिल बनकर तियार होगी और उसके बाद एक शेकर में और बी गन्ने का उburgा उतीसानों को किसी भी तरह की कुई दिक्ट नहीं होगी और नई शुग़ मिल बनने के बाद जो पुरानी शुगर मिले उसको भी कुज समय के लिए रखा जाएका और ज सुकरमिल के साथ नेक मेर्ट रोड़ को भी फोर्लें चाहनों किया जाने की बात उन्हों कहीत थी तीन साल हो चुकी है दस दिन में पिछले दस दिन में दो मोते होचुकी है बाइक सवारों की जमीन का इंतियाम अभी किया जा रहा है जल्दी वो जमीन उतलब होते ही जो परकरिया भी हमारी शुरू है मुझे उमीद है कि अगले एक महिने के अंदर इस कारे को पूरा करके और सरकार के पास ट्रांसफर के लिए बेजा जाएगा और जैसे ही वो जमीन और इसकी भाग को राजगराना और जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightening, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गार्डन, a JBD Banquets Enterprise